हालो डियर स्ट्रॉंट ऐसे आप लोग तो आज मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ नभी चैप्टर क्रेंट उलेक्टिक सीडी,र इस वीडियो लेक्चर में वा डिसकास करहोंगा इलेक्तिक बन्याइबरेश्य कृरंड मेरेश्य कृरेंगे एन्टनी उस्प्सेप्च Define as the rate of flow of charge through any cross section area जो important term है मैंने उसे underline कर रखा है तो यहां पर किलिए लिखा हुआ है कि आप एक conductor लो उस conductor में आप एक छोटा सा cross section area कट करो अब उस cross section area से जो भी charge flow कर रहा है या charge flow होने का rate है उसे ही हम क्या करते है current करते हैं यहां तक तो सभी students को पता होगा किस तरह produce होता करेंट वह हम यहां पर सब्सक्राइब कर रहे हैं तो आपने एक conductor लिया इस conductor में एक cross section area हम कट करते हैं यह आपका cross section area हुआ ओके इस cross section area से चार्ज आपका cross करेगा तो यहां पर हम put कर रहे हैं चार्ज पुट करते हैं इस position पर हम चार्ज पुट करते हैं और चार्ज हमारे क्या रहेगा electron रहेगा ओके यह electron चार्ज है अब यह सारा electron जो भी चार्ज है यह cross करेगा इस cross section area से cross करके इधर आ जाएगा यह हमारे electron यहां पर आ गया इधर आ गया और इस process में इस process होने में जो time लगा हमारा वो क्या time लगा टी time लगा total time टी लगा इस time interval के अंदर इस total time में हमारे क्या वह total charge क्रोस कर गया दें चार्ज हमारा क्रोस करेगा तो current इसके जसके opposite flow होगा ध्यान लखना है current जिधर flow current जिधर flow होगा उसके opposite क्या होगा आपका charge फ्लोव होगा तो हमारे current आ और जिसे denote किसे करते हैं I से करते हैं यहाँ पर लिख दिया आ है denoted by I तो जैसे ही आपका charge ख्रोस किया आपके left then current आपका flow होगा आपके just opposite right side में अगर आपका electron flow होगा आपके right में then current आपका flow होगा just आपके opposite most important point है इसे आप note करके लिख लें तो मैं यहां पे बता रहा हूं इस time बता रहा हूं इस time interval में टी time में जितना है आपका charge क्रॉस किया हूँ से ही हम कहेंगे current कहेंगे यहां पर किलियर लिखावा आई इसका टोल चार्ज flowing यही चार्ज आपको है जिसे हम क्यू सी डिनोट किये हैं by total time अब कितने time में क्लोस किया तो टी time में by T then हम आई इसकाव यहां पर सकते हैं Q by T के लिए काफी असान था next term हमारा है average current दिखरें average current यहां पर किलिए लिखावा है if a charge dell q flow through a conductor in the time interval T1 to T2 time interval इसे अंडरलाइन हम कर रहें time interval then average current डिफाइन आइस आई एवरेज इसकाव डिल क्यू बाइ डिल टी तो यहां पर first of all समझते है डिल क्यू और डिल टी क्या है तो डिल क्यू है हमारा q2 minus q1 लिख सकते हैं इसे और डिल टी को लिखें लिखते हैं टी-2 minus T1 या आप इसे ऐसे भी कर सकते हैं इसे और समझते हैं electron यहाँ पर हमने put किया अब यह electron यहाँ से लेकर यह cross करेगा यहाँ आ जाएगा suppose करो t1 time और इसे cross करने में या suppose करनो t1 time यहाँ यहाँ यह है और t2 time यह रहा यह रहा t1 और यह t2 है t1 और t2 इस दोनो time interval में आपका जो भी electron पास कर रहा है जो भी electron cross करेगा initial position में charge suppose कर लो 1,2 या 3 रहेगा final position में इतना सारा charge आ गिया उसे ही हम क्या कहेंगे average current कहेंगे del q by del t और clear समझते हैं आप t1 की जाब पर suppose कर लो 2 second t2 की position पर suppose कर लो 5 second then आपका interval कितना हुआ 5-2 3 second अब 3 second के अंदर या 3 second के interval during 3 second आपका कितना charge फुलो होगा उसे ही हम कहेंगे average current यहाँ पर पार्टिकॉल टाइम है टाइम दिया रहेगा दो टाइम दिया रहेगा उस टाइम के अंदर suppose कर लो वो 10 second रहेगा t1 10 second final आपका time 15 second total time कितना हो जाएगा 5 second अब 5 second के interval में जो भी charge फुलो होगा उसे ही हम क्या कहेंगे average current कहेंगे इस पर question आप बनाओगे तो R clear होगा यह term clear होगा तो next term है हमारा instantaneous current जो most important है यह पूरे whole current में आपका पीछा नहीं छोड़ने वाला है तो समझते हैं क्या कह रहा है current at any instant यहां पे लिखा हुआ है current at any instant of time is called instantaneous time क्या कहना चाहरा है आपका जो current है एक moment में एक छन एक पल एक समय या suppose कर लो fourth second पे आपका current कितना है fifth second पे आपका current कितना है eighth second पे आपका current कितना है generally आप लोग mathematics में पढ़ा होगा probation पढ़ा होगा तो उसमें क्या था tth term हमारा किया है t9th term किया है t20th term किया है तो यह same concept आप यहां पे लाओ tenth second में आपका current का value क्या होगा eighth second में आपका current का value क्या होगा यही कहना चाहरा है instant time तो one second के लिए या macro second भी हो सकता है one second के लिए very small time के लिए आपका current का value क्या होगा very small time के लिए तो यहां पे के लिए लिखावा second statement charge follow through a conductor in small time delta t very small time के लिए आपका charge कितना full होगा जब small time के लिए small charge होगा तो current भी क्या होगा small होगा then हम mathematically इसे हम लिख सकते हैं किस तरह लिखेंगे mathematically limit लगा देते है limit del limit del t tends to 0 is equal to del q by del t sorry यहां पर i होगा i is equal to क्यों ऐसा लिखा क्या मतलब वा limit del t tends to 0 g time जो है आपका वो 0 के करीब करीब है बट 0 नहीं है very near है अब 0 पहुंचने वाला बट है नहीं 0 कभी नहीं हो सकता है लेकिन 0 के near near है very small time के लिए जो आपका charge होगा उसे ही हम क्या कहेंगे instantaneous current कहेंगे देन हम इसे लिख सकते हैं dq by dt very small time पे आपका charge follow होगा देन आई instant instant इस culture लिखेंगे हम dq by dt लिखेंगे अब clear हुआ limit के यूज क्यों किया होगा अब यह चीज आपको clear हो गया तो कोसन आप से काफी असानी तरीके से बन जाएगा next हम क्या देखते हैं current का symbol कि तो आपने देख लिया आई से denote करते हैं si unit क्या होता है इसका current का si unit si unit क्या होगा तो ampere होता है इसका si unit ampre यह हुआ आपका si unit और क्या लिख सकते है current is called to अब खुद से बना सकते है q by t होता है then charge का si unit coulomb time का si unit second coulomb second भी हम coulomb per second भी लिख सकते हैं के यहां तक clear हो गया तो आप लोग इसे pause करके इसे लिखो next हम discuss करेंगे कि आपको current जो quantity है current की quantity physical quantity vector है या scalar quantity है वो discuss करेंगे तो आप लोग इसे pause करके लिखो हम रब करने जा रहे है ready one two three रब कर रहे है इस portion को उपर से रब करते हैं यहां पर तो आप लोग heading दे दिजे quantity of current एक तरफ डाग्राम बनाईए vector quantity दुसरे तरफ दुसरे side में आप scalar quantity दीजे अब आपको decide करो जब तक मैं बहुत रब कर रहा है आप decide करो आप इसी किस quantity में रखोगे vector quantity या scalar quantity में है ओके बहुत सारे student का answer भी आ रहा है अब हम यहां पर show कर रहे हैं एक side लिखा आप लोग vector quantity second side scalar quantity ओके तो इधार हम लिख रहे है vector और इधार लिख रहे है scalar ठीक है current का quantity आपको decide करना है first of all हम लोग vector के बार में समझते है current के पास क्या होता है current के पास magnitude होता है magnitude clear magnitude second हम क्या देखेंगे direction होता है यह नहीं current के पास तो obvious direction भी होता है अगर आपका electron यह रहा electron यह रहा electron move कर रहा है आपके sorry right में move कर रहा है यह right then current क्या होगा left आपका move करेगा current just opposite move कर रहा है current का direction तो यहां से clear है current के पास क्या है direction भी है तो हम लिख लिख रहे है यहां पर current है also direction ओके direction है current के पास magnitude भी है direction भी है third term क्या होता है vector define करने के लिए क्या होता है third term ट्रेंगी लाव और वेक्टर एडिशन क्या यह एड होता है त्रेंगी लाव से देखते हैं वो भी suppose कर लो यह one ampere आपका current है कि यह वाला two ampere है इस direction में flow हो रहा है दोनों के बीच का angle 30 degree है दिख रहा है clear यह two ampere है और यह junction है इस junction से current आगे निकल गया यहां पर three ampere है यह concept मैं आगे भी बताऊंगा one ampere यहां से आया two ampere यहां से आया दोनों add होके three ampere हो गया अब आप कहोगे कि से इधर से भी आ रहा है current इधर से भी आ रहा है है दोनों के बीच में angle भी है और add हो गया तो ट्रैंगिल लॉग को अभी कर रहा है बट यह ट्रैंगिल लॉग को क्या होता है आपका वेक्टर एडिशन होता है resultant हम निकालते यह तो इधर से आया इधर से यह three ampere हो गया देन यह ट्रैंगिल लॉग को अभी नहीं कर रहा ह है अपे लिए ट्रैंगिल लॉग को ट्रैंगिल लॉग कारता है आपको क 느 configured है आप आपके Прी लॉग को कौनि力े को हम को हम रखेंगे स्कलर क्वाइट अगर आपके एग्जाम में question आ गया कि current का quantity बताओ और option में दिया रहेगा vector first option second option scalar third option tensor fourth option none of this तो आप क्या put करोगे उस बग यहां पर हम लिख देते हैं exam में आ गया first option vector है second option आपका scalar है third option आपका tensor है fourth option आपका none of these fifth option something कुछ और रहेगा तो किस चीज़ को आप करोगे आँख बंद करके कर दोगे scalar को तो उस वक्त हो सकता है गलत हो जाए अगर tensor दिया रहे option में अगर tensor दिया रहे घ्यान से सुनो अगर option में tensor दिया रहे option में tensor दिया रहे रटलो तो tensor पे टिक करेंगे अगर option में tensor नहीं है यह चीज़ नहीं है tensor आपको नहीं है tensor नहीं रहेगा तब हम क्या करेंगे scalar को टिक करेंगे clear तो यहां तक clear हो गया तो आप हम लोग कुछ basic question सॉल्व करेंगे तो हमारा पहला question है question no.1 इसे लिख लो question no.2 first question कहा रहा है if charge is equal to tq plus 3 t plus 3 then find current at t is equal to 4 t is equal to 4 second question कहा रहा है i average at 0 to 3 second first of all हम लोग first question solve परेंगे current at t is equal to 4 second यहां पर question में क्लिए लिखा हुआ current at t is equal to 4 क्या मतलब हो इसका fourth second पर आपका fourth second पर current का value क्या है clear है कि instantaneous current पूछ रहा है at t is equal to 4 लिखा हुआ यहां पर तो instantaneous का हम यहां पर formula लगाएंगे क्या होगा instantaneous current का formula क्या होता i is equal to dq by dt then q के जागए पर हम क्या लिखेंगे जो q का हमारा value दिया है वह लिख देते हैं यहां पर लिखेंगे d by dt t cube plus 3 t plus 3 clear differentiate कर देंगे क्या हो जागा i is equal to t 3 t square plus 3 होगा now कुछ रहा है t is equal to fourth पे fourth position पे current का equation हमारा निकल गया अब हमें fourth equation fourth second पे जो हमारा current होगा वह कैसे निकलेगा तो i4 हम इसे लिख सकते हैं 3 4 t के जाब पे 4 लिखेंगे क्या हो जागा 16 plus 3 total हमारा current क्या हो जाएगा 48 plus 3 51 ampere होगा question काफी असान है इस point को समझना है आप कौन सा formula यूज करोगे इसी point से तो आदे student गलती कर जाते हैं next question है i average to i average fan करना है 0 to 3 second इसे one suppose करो question number one यह two है आपको यहां पे one है second question हम इदा solve कर रहे है i average find करना है i average यहां पे तो clear है i average का formula क्या होता है del q by del t then i average is equal to आप क्या लिख सकते हो q2 minus q1 by t2 minus t1 के लिए अब यहां पे समस्य है q2 क्या होगा q1 क्या होगा t2 क्या होगा t1 क्या होगा everything यहां पे clear दिया हुआ है i average 0, 2, 3 second t1 यहां पे आपको क्या होगा t1 यहां पे क्या हो रहा है 0 second यह आपका t1 हो गया यह आपका t2 हो गया clear यहां तक अब आपको q2, q1 how to find it तो काफ़े असान है q2 और q1 find करना q का equation यहां q is equal to q plus 3 t plus 3 है तो हम यहां पे q1 q लिखते है q का equation क्या है t3 plus 3 t plus 3 okay q1 हमें पहले find करेंगे q1 q1 क्या होगा t1 time पे आपका जो value होगा t1 का वो लिखेंगे q1 0 का value यहां पे put करेंगे 0 plus 0 plus 3 होगा clear q2 क्या होगा आपका तो time 2 पे t2 time पे t2 का value हो 3 second वो हम यहां पे put करेंगे q1 q2 minus q1 q2 के जाब पे final भी हो सकता है q final minus q initial t2 के जाब पे t final minus t initial भी हो सकता है तो यहां पे initial position पे 0 second है final position पे 3 second है initial position पे आप current का value निकालोगे current का equation दिया हुआ है initial में तो 0 second है put कर दिया q1 निकल गया q2 find करना है q final charge आपका final charge find करना है then final time में आपका final time किया है तो 3 second है तो इस equation में t2 का value put करोगे final position का time put करोगे then आप q2 निकाल लोगे काफे असान है q2 इस कल्टू आपका put करेंगे 39 q1 का value plus minus 3 होगा divided by t2 का value 3 second minus t1 का value 0 second तो यहां पर हम क्या total 36 by 3 is called to 1 and 2 ठीक है 12 ampere आपका answer होगा i average clear first question clear होगे second question देखते है क्या कह रहा है i का value दिया होगा i is called to tq plus 3 then find charge in 2 seconds second question कह रहा find number of electron in 2 seconds first of all पहला question हम बनाते है current का value है यह आपका जो value है variable है अब जो use कर रहे था i is called to q by t q by t यह constant current की value थी constant current constant current था okay बट यहां पर हमारा current का value क्या variable है जब variable value रहे current का तो हम different formula का यूज करेंगे और कौन सा formula यूज करेंगे तो अभी हम drive करते हैं यह आप लिख लिजे constant current यहां ऐसे हम लब करते हैं जब आपका variable current रहे है तो आपको पता है instantaneous current का value dq by dt clear dq is called to लिख सकते हैं i dt equation 1 dq is called to i dt अगर आपका current का value variable change कर रहा है time पे time to time आपका current change कर रहा constant time नहीं है हर different different time पे आपका current का value change हो रहा है यानि के variable current है देन हम क्या करेंगे change हो रहा हर एक position पे change कर रहा है छोटा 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 आपका current हो रहा है छोटा छोटा चार्ज हो रहा है then सभी छोटे छोटे चार्ज को क्या करेंगे integrate कर देंगे add कर देंगे तो total charge निकलेगा तो हम इसे integrate कर देंगे dq is called to हो जाएगा integration of i dt most important formula okay कितने आसानी से आप लोग तीन स्टेप में आप लोग समझ लिया most important अब इस formula का हम यहां पर यूज करेंगे हम यहां पर find करना charge तो equation आपने क्या निकाला dq is called to dq is called to integration of i dt अब small charge का integrate करेंगे तो क्या निकलेगा हमारा total charge यह total charge निकलेगा in two seconds में देखो कैसे हम इसे यहां पर apply करते हैं पहले हम यहां पर dq लिख देते हैं i का value यहां पर put करेंगे क्या होगा t cube plus 3 dt integrate करना है अब limit आपको लेना कहां से कहां तक लिखोगे limit लोगे question में clear दियावा है question में clear दियावा आप limit कैसे लोगे in two seconds क्या मतलब वहा in two seconds its means आपका चार्ज initial time आपका zero है zero से लेके two seconds 2 seconds के अंदर आपका चार्ज क्या होगा तो initial time आपका zero ही तो होगा zero से two seconds then हम lower limit zero seconds लेंगे upper limit कहां तक जा रहे हम integrate कहां तक करेंगे two seconds तक तो यहां पर हम two लिखेंगे clear then integrate करेंगे अब चोटे चोटे चार्ज का करोगे तो क्या होगा टोटल चार्ज निकलेगा तो हम यहां पर टोटल चार्ज क्यू लिखते हैं T cube का integrate करो T cube का integration क्या होगा T 4 by 4 4 पलस 3 T clear 0 to lower limit 0 and upper limit 2 अब इसका value हम यहां पर पुट करेंगे ओके तो क्या हो जाएगा 2 to the 4 4 to the 8 16 यहां पर होगा 16 by 14 और इधर क्या होगा बोलो यहां पर क्या होगा 6 cancel हो जाएगा 4 then 10 10 coulomb आपका चार्ज होगा ओके देखे ना mathematically सही है न यहां पर रखा 4 ठीक है ओके तो आपका चार्ज का वैलू निकल गया है in two seconds में four coulomb होगा second question आपका कह रहा है second question क्या कह रहा है find number of electron in two seconds in two seconds में number of electron कैसे निकालना तो आपको पता है और चार्ज का formula क्या तो चार्ज is equal to n e where n क्या है आपका number of electron n then n is equal to q by q by e लिखोगे के लिए charge in two seconds आपने find किया कितना है 10 coulomb तो यहां पर लिखोगे 10 coulomb then electron का value क्या होता है इस electron का value magnitude क्या होता है minus 1.6 into 10 inverse 90 coulomb यह आपको याद करके रखना होगा 1.6 into 10 inverse 90 coulomb तो अब यह उपर जाएगा 10 to the power 20 हो जाएगा divided by 1.6 इसे solve कर लोगे तो आपका total number of electron निकाल जाएगा काफी असान था बस term को आपको समझना है term को समझना है term को समझना है term अगर नहीं समझ पाए तो आपका question solve नहीं हो पाएगा तो last question हमारा if charge flow in time t through a cross section area cross section of y is q2 beta t plus gamma t square where beta and gamma constant है then i आपको find करना है second question कर रहा है sketch graph i versus t इसे आप लोग लिख लो यह formula लिख लो हम इसे रप करने जा रहे है solve करेंगे जो question में दिया हुआ है first of all आप उसे यहाँ पे लिखो q का value दिये हुआ है beta t plus gamma t square then current आप नहीं find कर सकता हो instantaneous का formula लगा दो i is equal to dq by dt where beta gamma क्या constant है इसे हम integrate कर देंगे क्या हो जाएगा पहले लिख लेते हैं beta t plus gamma t square क्या हो जाएगा current यहाँ से आप sorry differentiate करोगे integrating differentiate करेंगे तो क्या होगा यहाँ पे beta plus 2 gamma t यही आपका equation 1 और current का value होगा clear second question कर दा है sketch graph i versus t i और t के बीच में आपको graph find करना है तो कैसे find करेंगे तो आपको क्या करना होगा कुछ time का value हम लेंगे कुछ current का value लेते हैं then i को हम y axis पर रखेंगे और time को x axis पर रखेंगे जो value आपने निकाला i का उसे put करेंगे और जो time का value निकालेंगे उसे हम put करेंगे ठीक जो मैं बोल रहा हूँ same process आप चलेंगे यहाँ पर ठीक तो सबसे पहले क्या कर रहे हम zero time t is equal to zero पर हमारा current का value क्या होगा t is equal to zero पर तो equation आपके पास है equation number one यहाँ पर लिख़ए beta plus 2 gamma t यहाँ पर यह आर नहीं gamma गामा इस तरह ठीक है then t का value यहाँ पर zero लिखा zero रखे तो क्या हो जागा i is equal to beta i is equal to beta किसे आप इस तरह घेड़ लो equation two माल लो अगर आपका current zero रहेगा अगर आपका current ही zero रहेगा then time उस वक क्या होगा किस time में आपका current zero हो सकता है तो वह हम निकालते है equation क्या आपका यह वाल है यह वाल equation में हम current को zero पुट करेंगे पहले current का equation लिख लेते है i is equal to beta plus two gamma t okay current हमारा zero है beta is equal to two gamma t clear then यहाँ से हम time निकाल सकते हैं यहाँ पे लिख रहे हैं time निकाल सकते हैं तो two gamma t minus beta time is equal to t is equal to beta by two gamma minus क्यों मैंने छोड़ दिया time कभी minus में नहीं होता है magnitude हम यहाँ पे लेंगे t का magnitude लेंगे t is equal to हमारा है beta by two gamma current is equal to i i is equal to beta अब दोनों के बीच में graph draw करेंगे तो आप लोग इसे pause करके लिखे हम यहाँ पे गिराफ बनाएंगे तो इसे रप करें ready one two three रप करने जाने इसे रप कर रहे है रप कर रहे है यह portion इतना मिटा रहे है अभी यहाँ पे हम इस question का गिराफ बनाएंगे यह question का यहाँ पे गिराफ बना रहे है suppose करो अब y axis पे y axis पे current put किया clear और x axis पे क्या put करोगे time put करोगे अब देखो t is equal to zero पे time क्या है time इस पे value value gonna zero time कहां पे होगा this origin पे zero zero time होगा current भी हमारे क्या होगा this position पे zero होगा zero time पे हमारे current का value क्या है beta कुछ value है कुछ magnitude suppose कर लो यहां पे beta यहां पे beta clear zero time पे 0 time पे सब्सक् puff निर्ट कर्कलल ट्रीच कब जाब बीटाबिटेशा गाम्म में यहां तो इसकर डूप डिफीरोms इसकर क्वीसिंट का सब्सक्राइब — पडिन स्यथा लिज आप करेंगे आप अब है यहां कट कर देंगे यही आपका गिराफ होगा इस तरह एक्जाम में आएगा तो आपको फुल मार्ट्स मिल जाएगा किलियर तो आप लोग पॉस करके लिख ले नेक्स टाम हमा